तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 में हमसे क्या पूछा गया है। A cyclist goes around a circular track once every two minutes if the radius of the circular track is 105 metres, calculate his speed. तो जो यहाँ पे साइकिलिस्ट है वो यहाँ पे क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है और एवरी टू मिनट्स में वो उसको यहाँ पे क्या कर लेता है, पार कर लेता है। If the radius of the circular track is 105 metres, और जो यहाँ पे circular track का जो यहाँ पे रेडियस है वो हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 105 मीटर्स गिवन है। तो हमें यहाँ पे इसकी स्पीड कैलकुलेट करनी है। तो यहाँ पे मैं एक circular track बना देता हूँ और इसका जो यहाँ पे हमें रेडियस गिवन है वो हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 105 मीटर, वो भी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। और देखते हैं अब हमें यहाँ पे क्या क्या गिवन है। तो एक तो हमें यहाँ पे रेडियस गिवन है जो कि यहाँ पे क्या होगा 105 मीटर गिवन है और वो यहाँ पे circular track को एवरी टू मिनट्स पास कर रहा है। इसका मतलब हमें यहाँ पे टाइम भी गिवन है, टाइम हमें यहाँ पे कितना गिवन है, टू मिनट। इसको मैं यहाँ पे सेकंड में चेंज करूँगा तो टू मल्टीप्लाई सिक्सटी, तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी सेकेंड हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसका फॉर्मूला लगाना है और जो यहाँ पे इसकी स्पीड कैलकुलेट करने का फॉर्मूला लगेगा वो हमारा यहाँ पे क्या लगेगा, v equal to two pi r upon T. तो टू पाई आर एक्चुअली में यहाँ पे क्या होता है, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल होता है और हमें यहाँ पे इसको टाइम से डिवाइड करना है। तो इसमें हम यहाँ पे वैल्यू पुट करके देखते हैं यहाँ पे इसका आंसर कितना आएगा। तो टू इंटू पाई की वैल्यू यहाँ पे कितनी हो जाएगी, twenty two by seven and radius हमें यहाँ पे कितना गिवन है, वन हंड्रेड फाइव मीटर और टाइम हमें यहाँ पे कितना गिवन है, वन ट्वेंटी सेकेंड। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेवन से इसको डिवाइड कर लूँगा, सेवन वन जा सेवन एंड यहाँ पे कितना आ जाएगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। तो ये हमारे यहाँ पे आ गया two multiply twenty two multiply fifteen divided by one twenty. अब मैं यहाँ पे फिफ्टीन से डिवाइड कर लेता हूँ, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन एट जा वन ट्वेंटी, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर एंड यहाँ पे आ जाएगा इलेवन। तो एक्चुअली में हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, eleven divided by two, divide करने पे ये हमारा आ जाएगा five point five metre per second. तो एक्चुअली में जो यहाँ पे इसकी स्पीड या वेलोसिटी कह सकते हैं वो हमारी यहाँ पे कितनी थी, 5.5 मीटर पर सेकेंड थी। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर भी समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।